नमस्कार दोस्तों, मैं कपिल एक बार फिर अपने चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ और आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूँ, जो टॉपिक आपको न केवल नेटवर्क मार्केटिंग में बल्कि आपके जीवन में बहुत सारे अलग-अलग व्यवसाय में आपको बहुत हेल्प करने वाला है। किसी भी बिजनेस को करने के लिए जो सबसे ठोस ज़रूरत है वो होती है हमें Relationship की। हमारे लोगों के साथ संबंध कैसे हैं उसके हिसाब से मैटर करता है कि हमारा बिजनेस कैसा चल रहा है। और आज मैं आपको तीन स्किल्स बताने जा रहा हूं जिससे हम ये समझ पाएँ कि ये तीन स्किल्स कितने महत्वपूर्ण हैं। सबसे पहला स्किल्स, हमें नए-नए रिलेशंस बनाने चाहिए। ऐसा ना हो कि जो पुराने रिलेशंस हमारे पास लिमिटेड हैं बस उन्हीं रिलेशंस के साथ हम आगे बढ़ते जाएं। कहते हैं ना कि ठहरा हुआ पानी बदबू मारने लगता है, इसलिए कुछ ही रिलेशन अगर हमारे जीवन में रहेंगे तो शायद हम सफलता की ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाएंगे। हमें नए-नए रिलेशंस बनाने चाहिए। अब नए रिलेशंस कहाँ से बनेंगे, कैसे आएंगे नए लोग हमारे जीवन में? कभी आप पार्क में जाएंगे, कभी आप घूमने के लिए जाएंगे तो पार्क में बहुत सारे नए चेहरे होते हैं। अब किसी भी व्यक्ति को अपनी तारीफ बड़ी अच्छी लगती है। आप पार्क में किसी भी व्यक्ति को कह सकते हैं सर आपकी पर्सनैलिटी बड़ी अच्छी है, स्माइल करके। किसी को भी कह सकते हैं मैम आप तो बड़े फिट लगते हैं। और इस तरीके से हम उन रिलेशंस की शुरुआत कर सकते हैं। और रिलेशंस कहाँ पे बनते हैं? योगा क्लासेस ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे नए लोग मिलेंगे। इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको बहुत सारे नए लोग मिलेंगे। शादी फंक्शंस में जब हम जाते हैं तो 500-600 लोग उस फंक्शन में होते हैं, पर हम गिने हुए वही 10, 12, 15 लोगों के साथ बात करते हैं जो हमारे साथ में पुराने रिलेशंस में होते हैं। तो वहाँ भी आप नए लोगों से बात कर सकते हैं। कैसे बात कर सकते हैं? थोड़ी तारीफ़ कर सकते हैं, किसी से भी पूछ सकते हैं अरे मैडम आपका परफ्यूम बड़ा अच्छा है, बड़ी अच्छी फ्रेगनेंस आ रही है। या किसी से भी आप कह सकते हैं सर आप पे ये ब्लेज़र बड़ा अच्छा लग रहा है। या किसी लेडी से आप कह सकते हैं मैडम ये लहंगा बहुत अच्छा लग रहा है, आपने कहाँ से लिया है। इस तरीके से हम नए रिश्तों की शुरुआत कर सकते हैं। तो हमें बहुत सारे नए नए रिलेशंस बनाने चाहिए। इसके बाद में दूसरा स्किल्स है कि जो बने हुए रिलेशंस हैं उनको हम कैसे मेंटेन रखें। जैसे आपने एक बार पौधा उगा दिया, उसके बाद आप पानी नहीं डालेंगे तो पौधा मुरझा जाएगा। तो हमारे साथ जितने भी बने हुए रिलेशंस हैं उनके साथ लगातार टच में रहना है। उनके जन्मदिन पे आप उनको विश कर सकते हैं, उनकी शादी की सालगिरह पे विश कर सकते हैं, अपने जन्मदिन या पार्टी पे आप उनको बुला सकते हैं, नए साल पे विश करिए, दिवाली पे विश करिए, एक दूसरे के घर आना जाना रखिए, उनके सुख दुख तकलीफ हर जगह पे आप बात कर सकते हैं। उनसे पूछ सकते हैं कि आप इस मोहल्ले में नए आए हैं, पहले वहाँ पे रहते थे, आपको अगर कोई भी किसी भी प्रकार की हेल्प चाहिए तो वो आप उसके बारे में भी बात कर सकते हैं। तो जो बने हुए रिलेशंस हैं हमें उनको भी मेंटेन रखना है। और इसके साथ साथ में ऐसा ना हो कि इन दो रिलेशंस को बनाने के चक्कर में और निभाने के चक्कर में हम पुराने रिलेशंस को भूल जाएं। हमारे बीच में जितने भी पुराने रिलेशंस हैं अगर वो आज हमारे साथ बिजनेस में हैं तो भी, नहीं है तो भी हमें उनके साथ अपने संबंध बनाए रखने। ऐसा ना हो कि पाँच साल पहले आपके किसी रिश्तेदार ने या किसी दोस्त ने आपको आपके साथ बिजनेस ज्वाइन करने से मना कर दिया और आपने उनके साथ संबंध विच्छेद कर लिया, ऐसा नहीं होना चाहिए। उनसे भी हालचाल पूछते रहिए, दुआ सलाम करते रहिए। देखिए, मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब शादी होती है हमारी, एक नया रिश्ता हमारे घर में आता है जो हमारी दुल्हन के तौर पे आता है। अब दुल्हन से रिश्ता बनाने के चक्कर में अगर हम अपने माँ से, अपने बाप से, अपने भाई बहनों से रिश्ता बनाना छोड़ दें, उनके साथ संबंध दूर करते जाएं, तो हम समाज में हंसी के पात्र बनते हैं। लोग हमें दरकिनार करने लगते हैं कि जो अपने पुराने रिश्तों का नहीं हुआ, नए रिश्तों का क्या होगा। तो आपको नए रिश्तों को निभाने के साथ साथ पुराने रिश्तों को बरकरार रखना चाहिए, उनके सुख दुख के बारे में भी पूछना चाहिए। और मैं ये बताना चाहता हूँ, जब आपने तीन स्किल सीख लिए कि नए रिश्ते कैसे बनाए जाएं, बने हुए रिश्तों को कैसे बरकरार रखा जाए और पुराने रिश्तों को कैसे हम निभाते रहें, तो आप जीवन के किसी भी क्षेत्र में होंगे, सफलता आपसे दूर नहीं रह पाएगी, सफलता आपके करीब आएगी ही आएगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। ऐसी ढेर सारी वीडियोज़ लेके हम आपके बीच में आते रहेंगे और आपको नए नए कंटेंट्स देते रहेंगे। तो thank you so much, wish you all the best.